नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी का जीवन परिचय पढ़ेंगे। नोट्स है जो मैंने संगीत रत्नावली बुक से खुद बनाया हुआ है। चलिए देखते हैं। चलिए फर्स्ट पॉइंट है, स्वर्गीय पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी का जन्म 10 अगस्त 1860 ईस्वी कृष्ण जन्माष्टमी के दिन बम्बई के एक महाराष्ट्रीय परिवार में हुआ। इनकी प्रारंभिक शिक्षा बम्बई के एल्फिंस्टन कॉलेज में हुई। पंडित जी बचपन से ही गाने बजाने में बेहद रुचि रखते थे। अपनी माता के स्व अपनी माता के सुस्वर कंठ से गाए हुए घरेलू गीत, भजन, स्त्रोत तथा लोरियां सुनकर उनके मन में संगीत प्रेम का उदय हुआ। इनके पिताजी भी स्वरमंडल बजाते थे। गरीब ब्राह्मण होने के कारण इन्हें बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। बाल्यकाल में ही इनके पिताजी का स्वर्गवास हो गया और गृहस्थी का बोझ बालक विष्णु कुमार के कंधों पर आ पड़ा। सर्वप्रथम पंद्रह वर्ष की अवस्था में इन्होंने श्री वल्लभदास दामुलजी और श्री गोपाल गिरी तथा जयराज गिरी से सितार सीखना प्रारंभ किया तथा बम्बई के एक कुशल सितार वादक के रूप में प्रसिद्ध हुए। सन 1882 में बीए पास कर लिया। सन 1887 ईस्वी में उन्होंने वकालत प्रारंभ की। सन 1885 में बम्बई के गायक, बम्बई के गायन उत्तेजक मंडली के सदस्य बन गए। श्रीपद, श्रीपाद बंदोपाध्याय कृत mile milestones in the life of Pandit Vishnu Narayan Bhatkhande के अनुसार किंचित मात्रा में वे संसारिक पुरुष नहीं थे। संभवतः वे नारद ऋषि के अवतार थे। इसमें देखिए विष्णु नारायण भातखंडे जी को नारद ऋषि के अवतार माना, इसमें लिखा गया है, माना गया है। वे वर्तमान में वे वर्तमान संगीत सम्मेलनों के पिता थे। वे सच्चे देशभक्त, उच्च कोटि के त्यागी पुरुष थे। 16 सितंबर 1936 ईस्वी की गणेश ईस्वी की गणेश चतुर्थी के शुभ दिन को प्रातः पाँच बजे पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी का स्वर्गवास हुआ। इसका जो विष्णु नारायण भातखंडे जी का जो फुल परिचय है, जो कि संगीत रत्नावली में लिखा हुआ है, वो मैं कोशिश करूँगी कि आपको पूरा पूरा जो बुक में है वो पूरा पूरा आपको एक बार एक नोट्स मैंने भी बना लिया है और एक बुक से भी पूरा पूरी बुक आपको एक बार पढ़ के सुना दूँगी। चलिए, वीडियो यूज़फुल लगा हो तो बहुत बहुत धन्यवाद।